नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द इसका अगला भाग लेकर के आऊंगा। हम लोगों ने संपूर्ण पाठ का एक्सप्लेनेशन कर लिया था। अब हमारा भाग पांच जो रहेगा, आप इसमें पढ़ेंगे शब्दार्थ और उनकी व्याख्या। तो ध्यान रखिएगा, आप हमारे साथ बने रहिएगा, जल्द से जल्द हम इसको करेंगे पूरा, फिर आगे बढ़ते हैं। ध्यान रखें, स्क्रीन पर लिखा हुआ है कक्षा नौवीं संस्कृत Bihar Board वीर कुंवर सिंह द्वादशा पाठा अनुवाद भाग पांच। ठीक, आगे चलते हैं। मैं आपसे बात करने वाला हूं शब्दार्थों पर। देखिए, शब्दार्थ हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है, जितना महत्वपूर्ण इसकी एक्सरसाइज है उतने ही महत्वपूर्ण हमारे लिए इनके शब्दार्थ भी हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि शब्दार्थों से हमें इस पाठ के शब्दों का अर्थ पता चलता है और अर्थ पता चलने से हम क्या है, पाठ का एक्सप्लेनेशन करने में बहुत आगे रहते हैं। इस बात का ध्यान रख लेना, क्योंकि शब्दार्थ का अर्थ हो सकता है, बहुत सारे शब्दार्थ ऐसे हैं कि जो देखिए ब्रह्मांड पड़ा हुआ है संस्कृत में, बहुत सारे शब्द ऐसे होते हैं जिनके बहुत सारे अर्थ होते हैं, नहीं जानकारी होती है। तो शब्दार्थ हमारी हर पाठ्य पुस्तक में पाठ के बाद कुछ शब्दार्थ दिए रहते हैं जो उस पाठ के चुनिंदा और मुख्य शब्दार्थ होते हैं। ये हमारे एमसीक्यूज में भी शब्दार्थ बहुत सारे आते हैं बन करके। ठीक, तो आप लोगों को शब्दार्थ प्लस व्याख्या, व्याख्या का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा विस्तार रूप, और विस्तार रूप में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, तो आप लोग देखिएगा। सबसे पहला दिया हुआ है, यहां पर शब्द लिखा हुआ है शब्दार्था। शब्दार्था यहां लिखा है तो पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि ये कौन सी विभक्ति वचन का रूप लगा हुआ है, ठीक है ना। जैसे मैं आपके यहां तीन लिखे दे रहा हूं, ये लिखा है शब्दार्था, यहां लिखा हुआ है शब्दार्था हो गया, शब्दार्थौ, और यहां लिख दिया है शब्दार्था। ये आप बताइए कौन सा लिखा हुआ है यहां? यहां लिखा हुआ है लास्ट वाला। क्यों लिखा है? तो आप लिखने से तो आप समझ गए होंगे कि ये एक वचन है। क्या है ये? एक वचन है, और ये द्विवचन है। ठीक, आप इतना तो समझ गए होंगे द्विवचन और ये बहुवचन। ठीक, लेकिन आप लोगों को ये जानना ही है, यहां तो मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन आपको अन्यत्र भी जानना है। शब्दार्थ अगर पूछ लिया उसने, शब्दार्था शब्द में कौन सा लिंग वचन, कौन सा वचन लगा हुआ है, कौन सी विभक्ति लगी हुई है, तो आपको बताना पड़ेगा कि ये प्रथमा विभक्ति का क्या लगा हुआ है, बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। एक वचन में शब्दार्थ, एक शब्द और एक अर्थ होता तो क्या होता, शब्दार्था। दो होते तो शब्दार्थ। बहुत सारे हैं इसीलिए शब्दार्था। बहुत सारे शब्दार्थ हैं हमारे इसमें, देखो, इसीलिए बहुवचनांत पद लगा है। और जहां एक नहीं, दो नहीं, दो से अधिक की संख्या हो जाए वहां बहुवचन का रूप लग जाता है। समझ में आ गया बेटा? आगे चलते हैं।
अगला हमारा जो इसमें शब्द दिया हुआ है, शब्द पर देखिए लिखा हुआ है समन्वय। क्या लिखा है? समन्वय लिखा है ना, जिसका अर्थ यहां पर समूह दिया हुआ है। ठीक, आप जैसे आपको आपको अर्थ नहीं आ रहा है समन्वय का मतलब क्या होता है। समन्वय का मतलब होता है एकत्रित होना, समन्वय का मतलब होता है इकट्ठा होना, बहुत सारे अर्थ हैं। और समूह का मतलब भी होता है एकत्रित। अब समूह का अर्थ आप यहां निकाल सकते हैं दल, गोष्ठी, ठीक है ना, झुंड, ठीक, समूह तो इसका है ही, पार्टी, टीम, ये अर्थ ही तो है। समूह का मतलब क्या है? समन्वय होकर के कार्य करना। ठीक, तो यहां पर उन्होंने एकत्रित होकर के एक सारी चीज का एक जुट बना करके एक गुट बना लेना, तो गुट भी होता है, गुट बना लेना। ये हमारा क्या, अब जैसे कक्षा की बात करें तो कक्षा हमारा समूहवाची शब्द है, ध्यान रख लेना। तो ये समन्वय का मैं आपको इतने सारे अर्थ क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आप लोगों को जानना ये जरूरी है कि एक शब्द पर ही टिका नहीं रहना है, बस ध्यान रखना। ठीक, अब यहां दिया हुआ है समन्वयः। ठीक, अब समन्वयः शब्द में प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? एक वचन। अब इसमें एक वचन लगा है, इससे ये स्पष्ट हो गया है कि जब बात करें हम दल की, जब बात करें गोष्ठी की, जब करें झुंड की, पार्टी की, टीम की, गुट की या समूह की, तो समूहवाची शब्द हमेशा एक वचन में होता है। समूहवाची शब्द किसमें होता है? एक वचन में होता है। अब जैसे हमारे देश में बहुत सारे स्टेट हैं, राज्य हैं, लेकिन जब बात आती है देश की तो भारत कहा जाता है। भारत दो चार है कि एक है? बतलाइए कितने हैं भारत? एक ही भारत है। उसके अंतर्गत कितने राज्य समाहित हैं? बहुत सारे। उसी प्रकार से एक टीम होने से उसमें एक टीम में 11, 12, 15, 16, 50, 20 जितने भी एक कितने भी हमारे क्या होंगे खिलाड़ी होंगे, लेकिन वो सब एक टीम के कहलाएंगे, टीम इंडिया। इंडिया का नाम ही आएगा ना। एक टीम में चाहे कितने भी हमारे खिलाड़ी हों, लेकिन वो टीम कहलाएगी एक ही। अर्थात समूहवाची जितने भी शब्द होते हैं वह एक वचन में होते हैं, इसीलिए यहां क्या लगा है? समन्वयः, एक वचन रूप लगा हुआ है। नहीं तो यहां पर भी तो कह देते समन्वयाः। बहुत सारे लोग होते हैं समूह में तो समन्वयः हो जाता क्या? कभी नहीं होता, ध्यान रख लेना। चलिए फिर लिखा हुआ है सेनानी, सेनानी सेना नायक। सेनानी का मतलब सेना नायक, पहले प्रथमा का एक वचन सेना नायक। अब सेना नायक भी एक ही होता है। जब एक बहुत सारी सेना होती है, बहुत सारी सेना होंगी आपकी, ये सेना है, ठीक है, ये सेना खड़ी हुई है और इनको नियंत्रण में रखने वाला जो भी आपका होगा, ठीक है ना, वो आपका सेना नायक कहलाएगा। कहलाएगा कि नहीं, जो इनको कंट्रोल करेगा तो वो सेना नायक, वो भी तो हमारा क्या है, एक ही होगा सेनानी। समझ में आ गया। चलिए अब लिखा हुआ आखेट कुशलह, शिकार में निपुण। आखेट कुशला का मतलब शिकार में निपुण, अर्थात आखेट का मतलब होता है शिकार और कुशला का मतलब होता है निपुण, ठीक। अर्थात वह किसमें, शिकार में निपुण है। शिकार में क्या हो गया है, निपुण हो गया है। और, और कौन, वीर सिंह, वीर कुंवर सिंह शिकार करने में बहुत ही निपुण थे, ठीक। चलिए अब आगे देखें तारुण्य, क्या लिखा है, तारुण्य। तारुण्य का मतलब होता है एक तरुण अवस्था होती है। क्या होती है, तरुण अवस्था। तो यहाँ सप्तमी का एक, एक वचन लगा हुआ है, इसलिए तारुण्य आ गया है। तो अब यहाँ जवानी में तरुण अवस्था जो हमारी चलती है सत्रह साल के ऊपर, सत्रह साल से अंडर सेवनटीन जो अंदर होते हैं, सत्रह साल के अंदर वाले, वो हमारे क्या है, किशोर अवस्था में आते हैं। सत्रह से ऊपर हमारे तरुण अवस्था में आते हैं, जिन्हें हम ये कह सकते हैं जवानी में। क्या कह सकते हैं, जवानी में सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, ठीक। फिर दिया आरूढ़े, आरूढ़ माने बैठने पर, सप्तमी विभक्ति का एक वचन इसमें भी लगा हुआ है, तभी तो इसका कारक चिन्ह लगा है यहाँ सप्तमी का पर। आरूढ़ का मतलब होता है बैठना और आरूढ़े का मतलब होता है बैठने पर। आरूढ़े का मतलब बैठने पर। ज्वाला, लो या लपट, बहुत तेज अग्नि की, अग्नि की ज्वाला जब निकलती है ना, उसे हम ज्वाला बोलते हैं। उत्सर्गाय, त्याग के लिए। उत्सर्गाय मतलब चतुर्थी विभक्ति का एक वचन, इसलिए हमारा अर्थ निकलेगा के लिए। क्या अर्थ निकलेगा, के लिए। उत्सर्गाय, उत्सर्गाय, ठीक। रामः रामम रामेण रामाय, उत्सर्गः उत्सर्गम उत्सर्गेण उत्सर्गाय। भूमिका सहभागिता, भूमिका का मतलब सहभागिता, अर्थात किसी चीज में सहभागी होना, किसी चीज में अपनी भूमिका को निभाना, वो होता है सहभागिता। इसके बाद दिया हुआ है उद्घोषयत। उद्घोषयत में ये आपका उद्घोषयत जो रूप बना हुआ है घोषणा की, ये आपका लोट लकार में रूप बना हुआ है और प्रथम पुरुष एक वचन में बनता है, उद्घोषणा करना या उद्घोषयत, उद्घोषयताम, उद्घोषयन, ऐसे रूप बनेगा। तो प्रथम पुरुष में आपका रूप बनेगा उद्घोषयत। ठीक बेटा, आगे देखें लिखा हुआ है संग्रामः। संग्रामः का मतलब होता है लड़ाई। संग्राम का मतलब क्या होता है? लड़ाई। और जहां युद्ध हो वही युद्ध, एक भाई दो लोगों के बीच में जरूर युद्ध होता है लेकिन उसका नाम होता है युद्ध, तो संग्रामः, तो प्रथमा का एक वचन इसमें लगा हुआ है। फिर दिया हुआ है निगृहीतुम, तो नि उपसर्ग पूर्वक गृह धातु से तुमुन प्रत्यय के योग में निगृहीतुम का मतलब होता है गिरफ्तार कर लेना या, या बंदी बना लेना। तो निगृहीतुम, तुमुन प्रत्यय लगने से गिरफ्तार करने के लिए, के लिए का अर्थ निकलेगा तुमुन प्रत्यय के कारण, और गृहीत निग्रही का मतलब होता है गिरफ्तार करना या बंदी बना लेना। त्रिरंगम ध्वजम, तीन रंगों वाला झंडा, तिरंगा झंडा। तीन रंग आपको मालूम है, सफेद हरा केसरिया, तीन रंग हमारे झंडे में है, हमारे ध्वज में है, जिसे हम अपना तिरंगा झंडा बोलते हैं, वही झंडा। फिर लिखा है सम उत्तोलितवंता। सम उत्तोलितवंता का मतलब होता है फहरा दिया। सम उत्तोलित, देखें सम प्लस सम प्लस उत्तोलित वंतः, तो बहुवचनांत पद लगा हुआ है और यहां पर उन्होंने कह दिया फहरा दिया, उन लोगों ने झंडे को फहरा दिया। फिर लिखा भुसुंडी गोलिका प्रहारेण, जिसका अर्थ होता है बंदूक की गोली लगने से, तस्य गोलिका घातेन अघातेन, अर्थात गोली की बंदूक लगने से। तो तृतीया विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। भुसुंडी का मतलब बंदूक और गोलिका का मतलब गोली। दिवंगता, दिवंगता में प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, मृत्यु को प्राप्त हो गए, मृत्यु को क्या हो गए? प्राप्त हो गए, इसीलिए दिवंगता। आगे देखेंगे, व्याख्या देखेंगे, ये शब्दों के अर्थ थे। अब शब्दों की व्याख्या देखेंगे। अभी शब्दों के अर्थ थे, शब्द संस्कृत में थे और हिंदी में उसका अर्थ था, लेकिन अब शब्द रहेंगे संस्कृत में और संस्कृत में ही होगी उनकी व्याख्या। देखें लिखा हुआ है समन्वय। क्या लिखा है? समन्वय, जिसे हम कहते हैं समूह। समूह कुछ नहीं हुआ, देखो विसर्ग लग गया, समूह बन गया। सेनानी, सेनापति, प्रथमा का एक वचन, प्रथमा का एक वचन, सेनापति ही विसर्ग हो गया। आखेट कुशलः मृगयायाम निपुणः, अर्थात मृग आदि को मारने में निपुण उसे कहते हैं। देखो यहां पर आखेट कुशलः मृगयायाम, सप्तमी का एक वचन, निपुणः में प्रथमा का एक वचन, तो मृगयायाम माने मृग आदि को मारने में।
तारुण्य में सप्तमी का एक वचन यौवने, यौवन अवस्था, जवानी, तो यौवने में भी सप्तमी का एक वचन, तारुण्य में भी सप्तमी का एक वचन लगा हुआ है। आरूढ़ में सप्तमी का एक वचन, आरूढ़ का मतलब बताया था चढ़ना या बैठना, आसीने, आसन, आसान क्या हो जाना, आसीन हो जाना किसी चीज में, तो सप्तमी का एक वचन। ज्वाला, ज्वाला का मतलब होता है अग्निशिखा, अग्निशिखा आग की लपटें, ज्वाला, ठीक, ध्यान रखना। उत्सर्गाय, उत्सर्गाय में चतुर्थी का एक वचन, तो त्यागाय, त्याग देना, उत्सर्ग कर देना, किसी चीज का त्याग करना, त्याग के लिए उत्सर्गाय, उत्सर्ग के लिए अर्थ निकलेगा। फिर लिखा हुआ है भूमिका, योगदानम, भूमिका का मतलब योगदानम, अपना कितना योगदान आप दे सकते हैं, कितना आप यहां से चल सकते हैं, वो उन्होंने कहा है भूमिका मतलब योगदानम। अब यहां से आप कोई भी, जैसे अग्निशिखा लिखा हुआ है, अग्निशिखा और ज्वाला, ये प्रथमा का एक वचन होगा, ध्यान रख लेना। अब अग्नि मतलब तो आग और शिखा मतलब होती है उसकी चोटी या ज्वाला, ठीक, तो अग्निशिखा हो जाएगा। ठीक, आगे देखेंगे उद्घोषयत, उद्घोषयत लिखा हुआ है, तो उद्घोषयत का मतलब उद्घोषणा कृतवान, उद्घोषणा कृतवान, उन्होंने उद्घोषणा कर दी, क्या कर दी, उद्घोषणा। उत प्लस देखें घोषयत, क्या लिखा है, घोषयत, यहां पर इस प्रकार से इसके विच्छेद होगी। तावर्ग के स्थान पर यहां कौन सी संधि लग जाएगी, जस्त संधि लग जाएगी, और यहां ता अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर परिवर्तन करेगा दा में, किसमें परिवर्तन करेगा, दा में, ता था दा, तो हो जाएगा उद घोषयत को सीधे सीधे इसमें जोड़ देंगे तो क्या बनेगा, उद्घोषयत बन जाएगा ना, उद्घोषयत बन गया। चलिए फिर आगे दिया हुआ है इसमें संग्रामः, संग्रामः का मतलब युद्धम, युद्ध, निग्रहीतुम, तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है, और आधीनी कर्तुम ग्रहीतुम, आधीनी कर्तुम ग्रहीतुम, अर्थात अधिकार क्षेत्र में उनको ले लेना या ग्रहण कर लेना। त्रिरंगम ध्वजम, त्रिवर्णात्मिका पताका, तीन वर्णों का पताका झंडा, समुत्तोलितवन्तः सम्यक आकाशे उत्थापितवन्तः, सम्यक सही रूप से आकाश में उठा करके उड़ाना या उत्थापितवन्तः लेकर के लहराना। भुसुंडी गोलिका प्रहारण, भुसुंडी नाम अस्त्र विशेषा तस्य गोलिका घाते नो, ठीक, तो यहां पर गोली के लिए कहा है अस्त्र विशेष है ये।
दिवंगता स्वर्गम गतः या मृत्युम प्राप्तः, स्वर्ग को प्राप्त या मृत्यु को प्राप्त। यहां पर देखेंगे कि यहां देखें तस्य में षष्ठी विभक्ति, गोलिका घातेन में भी तृतीय विभक्ति लगी हुई है, ठीक, गोली के आघात से गोलिका घातेन, तो यहां दीर्घ संधि भी हो गई है। देखें गोली का प्लस गोलिका घातेन, अघातेन नहीं घातेन, दीर्घ संधि तो नहीं होगी लेकिन विभक्ति का एक वचन हो गया, ठीक, अघातेन में गलत हो जाएगा, गोलिका के आघात से, ठीक, घात से अघात, ठीक हो गया बेटा। यहां देखें ये आपके शब्दार्थ और व्याख्या पर हमने चर्चा की, छोटा सा वीडियो लेकर के आए थे जिस केवल शब्दार्थ पर चर्चा नहीं हो पाती, जब बहुत लंबा, जब इसको उसके संधि अंधि के साथ में रखते हैं तो उन पर ज़्यादा समय लग जाता है, शब्दार्थ और व्याख्या पर चर्चा नहीं हो पाती, इसलिए इनको मैं अब अलग रखने लगा हूं जिससे इन पर चर्चा हो सके, क्योंकि मोस्ट अर्थ निकालने के लिए तो इन्हीं की विशेष आवश्यकता होती है। ठीक, तो आप लोग बढ़िया बिंदास तरीके से पढ़ते रहिएगा, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, ध्यान रखिएगा। आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आप cbse Hindi medium हो, चाहे सीबीएसई आपका इंग्लिश मीडियम हो, आप यूपी बोर्ड से हैं, बिहार बोर्ड से हैं, आप एमपी बोर्ड से हो, बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है, क्योंकि Magnet Brains परिवार आप लोगों को देता है हाई क्वालिटी एजुकेशन। भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो निःशुल्क शिक्षा आप लोगों को प्रदान कर रहा है, वो भी ध्यान रखिएगा संपूर्ण कोर्स के साथ, चाहे आप किसी भी माध्यम के हो, हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम, आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिएगा। मैं आपको बस बता दूं इतना कि आप लोगों को अभी परीक्षा के समय बहुत सारे नोट्सों की आवश्यकता होगी, और नोट्स का मतलब ही होता है कि परीक्षा में अधिक अंक लाना है तो कैसे लाएं। चुनिंदा छटी हुई चीजें, विशेष रूप से मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजों को जानने के लिए आप लोगों को यहाँ के नोट्स बहुत अच्छे लगेंगे और आप लोग इनका उपयोग करेंगे तो आपको इसके मार्क्स भी आपको पता चल जाएंगे। तो देर नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से आपको यहां से नोट्स प्राप्त हो जाएंगे। बाकी सारी जानकारी आपको वहां मिल जाएगी। आप लोग तो बस जल्दी से देर नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाएंगे। बस आप लोग ध्यान रखिएगा, अभी तक चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहिएगा। अगले वीडियो तक हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।